तो यहां हम ले मार्केट में हैं और ले मार्केट में न एक तो मार्केट बहुत खुबसूरत है आपको दिखाता हूँ यह देखी और रात के समय इतना खुबसूरत हो जाता है और मल्टी एथिनरिसिटी क्या बोल सकते न कि बहुत सारे हर दारे के लोग आपको लदाखी भी मिलेंगे इसराहिली और नजाने किस किस कंट्रीज की लोग यहां मिलेंगे हिंदुसानी तो हैं यह आपकोस बहुत सारे इतना खुबसूरत है और इतनी डाइवर्ज जैसे कि यहां मज़िध है। कहीं पर थोड़ी देर पहले गोंपा था और यहां दिखे इतने खुबसूरत रेस्टूरेंट बने हुए है। और इस रह भरी दिस्ट्रेंट फ्लीवर अफ लबदाक in every shop which is here. पश्मीना का कितना खुबसूरत वर्क है इंडियन आर्ट्स एक्सपोईशन ये देखिये जैन्स ज्वेलरी शॉल, कार्प, कार्पेट्स और नजाने कितनी खुबसूरत चीज़े और अभी आप जानते हैं हम यहां फुर्मानी लेकर खा रहे हैं ये इतना exotic fruit होता है और इतना अच्छा होता है, इतना स्वाधिष्ट इसको एक आप चेक हमारेंगे ना बहुत यमी, बहुत इतना यमी होता है ना इसके नितर एक छोटी सी गुठली निकलती है और इस वेरी वेरी टीस्टी बहुत नीठा, बहुत मीठा जिनों ने लदाख नहीं देखा है वो ऐसे मेरे साथ देख लीज़े और ये है Tibetan refugee market ये भी एक अपने आप में बड़ा special market है आप देखें, छोटी-छोटी खुबसूरत चीज़ें यहांपर बहुत सारी नजाने कितनी और बहुत खुबसूरत चोटी-छोटी आर्टिफाट्स खुबसूरत और बहुत प्यारे से लोग अजान को बेच रहे हैं आप थोड़े बहुत बारगेनिंग कर सकते हैं आप शोटी-छोटी चीज़ें बहुत चोटी-छोटी और लेकिन बहुत प्यारी-प्यारी यह देखिए आप पश्मीना और हैंडवर्ग यह चर्खा पुराने जमाने का रक्खा हुआ हैं देखिए और इस टाइम पर जाके ना जैसे ही देखिए आप आइलाफ टेर्स एक वो है वहाँ शायद लाइब म्यूजिक चल रहा है और किटार्स भी प्ले हो रहे हैं और बहुत खुब्सूरत सी वाईब से लेकिन मुझे लगता आप वीडियो में इतने अच्छी तरह से नी समझ पाएंगे लेकिन जब आप आप अच्छी यहां आएंगे तो आपको यह वाईब समझ भाएंगे कि कितनी खुब्सूरत वाईब्स हैं यहां एक छुटा सही बना हुआ है आई लाफ ले जहां लोग फोटोस कि चाते हैं और यह कॉफी और बेकरी शॉप और यहां से फिर आपको टैक्सी मिल जाती हैं पिर कहीं भी जाने के लिए यह इंटायर मार्केट इस वेरी वेरी प्यूटिफिल झाल झाल